Israel Hamas युद्ध की वजह से गाजा में लाखों लोग मदद का इंतजार कर रहे हैं। हालात इतने बदतर हो चुके हैं कि पूरे गाजा में लोग दाने दाने को मोहताज हो चुके हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन से लेकर दुनिया की कई संस्थाएं गाजा में भुखमरी की चेतावनी दे रही हैं। गाजा में जहां देखो वहां लोग खाने पीने की चीजों के लिए तरस रहे हैं, लेकिन कई देशों ने गाजा को ट्रकों में भरकर मदद भेजी है। वहीं दूसरी तरफ इजरायली सेना की कड़ी नाकेबंदी की वजह से रफा बॉर्डर पर गाजा के लिए मदद से लदे ट्रकों की लाइनें लगी हुई हैं और भूख प्यास से तड़पते गाजा के लोग गाजा के बॉर्डरों पर लाइनों में खड़े मदद का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन इसी दौरान इजरायली सेना ने एक बड़ा हवाई हमला किया, जिसकी चपेट में आने से करीब एक सौ चार लोगों की मौत हो गई और सात सौ साठ से ज्यादा लोग घायल हुए हैं।
مصابين، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحالة صعبة جدا.
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये सभी लोग मानवीय सहायता का इंतजार कर रहे थे और इसी दौरान इजरायली सेना ने उनके ऊपर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसमें एक सौ चार फिलिस्तीनियों की जान चली गई। इस हमले को लेकर गाजा के स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है कि इजरायली सेना ने निहत्थे लोगों पर हमला किया है। वहीं इजरायली फौज का कहना है कि ये घटना हिंसक भीड़ के इकट्ठा होने की वजह से हुई, जिसने सहायता लेकर पहुंचे ट्रकों को चारों तरफ से घेर लिया था, जिसकी वजह से कई लोग ट्रक से कुचलकर दब गए। इजरायली फौज के मुताबिक उत्तरी और दक्षिणी गाजा के बीच क्रॉसिंग पॉइंट पर भीड़ ने बवाल करना शुरू कर दिया था, जिसके जवाब में इजरायली सेना ने पहले तो चेतावनी में गोलियां दागी, लेकिन जब भीड़ हिंसक हो गई तो सेना को गोलियां चलानी पड़ी। इजरायली सेना ने अपनी सफाई में कहा है कि उसने सिर्फ उन्हीं लोगों पर फायरिंग की जो वहां तैनात जवानों के लिए खतरा बन गए थे। हालांकि इजरायली सेना का यह भी कहना है कि वो इस बात की जांच कर रही है कि किन कारणों की वजह से ऐसे हालात बन गए।